अगर आपको warning बस चाहिए बस आप alert होना चाहते हैं तो यहां से आप इसको select कर सकते हैं और इसके 8 features हैं मैं आपको ऐसे बताऊंगा second category यह आता है कि address system तो दिया है लेकिन हम इसको use कैसा करें यह कभी पता नहीं चल पाता आपका highway running ज्यादा है तो आपको बहुत ज्यादा benefit भी करेगा hello guys आप देख रहे हैं cc0 forecast आपने थम्नेल और टाइटल देखके समझ गया होगा कि कौन से टॉपिक के ओपर आज वीडियो होने जारी कोई भी रीव्यू ने कोई भी ट्राइव रीव्यू ने या फिर कोई भी ownership रीव्यू वीडियो नहीं है आज और आज एक जो टॉपिक जो मैं cover up करने जा रहा हूं बहुत लोग को ऐसा डाउट होता है कि हम इसको कैसे on करें इसको कैसे off करें मैं किसकी बात कर रहा हूं एडा सिस्टम की यह सारे आपको बचाने में और गाड़ी को बहतर चलाने में काफी मदद करता है और काफी मज़दार तरीके से यह जो फीचर जो है कंपनीय दे रही है आज कल के आज गाड़ी में पहले जो होता था यह सारी सिस्टम आपको देखने को नहीं मिलते थे लेकिन अब सेफटी को ध्या कभी भी बरेक लगा देता है और अब बढ़ा जाता है तो इससे क्या होता है उनको एक डर लग जाता है लेकिन हम इसको यूज कैसा करें यह कभी पता नहीं चल पाता हम घृटी काफी लंबे टायम तक चला लेते उसके बात भी आजकी वीडियो में मैं आपको बताने है व यहां चुब हो गाड़ी के instrument cluster में और infotainment system में यहां से आपको सब कुछ पता चलने वाला है कि गाड़ी में क्या system अपन कर सकते हैं और कैसा हो सकता है सब कुछ यहां पर यह वाला रोल अपना है यहां पर majority जो है यहां से अपने को सीखने को मिलेगा आज की date में देख सकते हैं मैंने आपको लिए पहले से खोल के रखा यह drive assist वाला information system आपको अगर नहीं पता तो यहां से select करके अपना देखे यहां से जाना है vehicle information, navigation, media, notification, setting और जाके यहा आपका जो गाड़ी का distance है और सामने वाला जो गाड़ी का distance है kilometer per hour में चल रहा है वही आपको यह अपने गाड़ी में maintain करके देगा जो attention level आपको दिखा रहा है उसका control यहां से आप कर सकते हैं और इसको कम ज़्यादा करना तो यहां से आप कर सकते हैं अब ही जो गाड़ी जो फुलिपीडिया नहीं हुआ है यह update के साथ नहीं हुआ है जब customer को मिलती है गाड़ी यह पूरा update के साथ आता है जैसे कि मैं अगर बताओं यहां से आप देखिए तो यह देखिए यहां से मैं अगर उसको उपर करूं यहां से तो एक सगेंड देखिए यहां से होगा यह update करके मिलता है तो उसमें आपको on-off का system यहां पे आपको मिल जाएगा अगर आपको on-off करना है तो इसी के अंदर चिपा हुआ है लेकिन इसको कैसे अपग्रेड कर सकते हैं मतलब अपग्रेड इंदस हैं लेकिन इसको कैसे और बहतर कर सकते हैं इसके settings को और अप आपको इसमें पता ही नहीं रहता कि जाना क्या बस म्योजिक चल गया connect करके एपल कार प्ले एंडर ओटो चल गया यही बहुत हो जाता है लेकिन ऐसे hidden features आपको दिये जाते हैं और बहुत मज़े की बात यहां पर अगर बताओं तो यहां से आपको देखने को मिलेगा गाड बता रहा हूं में जुजिस की मैं बात कर रहा हूं एट पॉइंट जो ऐसे गाड़ी को पॉइंट टू पॉइंट आपको अड़ा सिस्टम के लिए बेनिफिट करके देगा यह देखें ड्राइव एसिस पार्क एसिस्ट ब्लाइंड स्पॉर्ट मॉनिटर यह आज का जो मे उखने ब्रेकिंग होता है अगर जांजकर को सामने को रूका है कि मुझे घर को अपने तरफ से तरस से रूपना मि पहन के छाते हैं वहाँ चानकर को आपका जो गाड़ी रदार सिस्टम से कंट्रोलक करके वह आफकी गार्ट को इंस्टेंट रॉप देगा और समझ आ जाएगी कि सामने कुछ रोका है बात करें यहां पर उसके अंदर हमने आया देख सकते हैं यहां पर यह फॉरवर्ड कोलेजन वर्निंग आपको खाली वर्निंग चाहिए कि या फिर आपको एमर्जेंसी ब्रेकिंग भी चाहिए साथ में यहां पर आप आप इसको सेलेट कर सकते हैं बस यह ढोपीक के सब इसके अंदर बाकी बैक करते हैं अब यहां पर Caroline की बाद आती है चीक है reconcile कर सकते हैं बहूठा कर सकते हैं अआप सकते हैं conscious सारा जो साइन है यहां से नहीं यहां पर आपको पूरा बताएगा जब यह आपको पूरा प्रॉपर गाड़ी अप चलाएंगा तो यहां से आपको नविगेट कर देगा कि आपको आगे ट्राफिक साइन होने जारी है कि कौन से 60 किलमेटर पर आवा रहा है कि यूटन नहीं लेना है या फिर यहां से ऐसा कुछ जो भी साइन आपको मिलेगा यह आपको यहां पर बता देगा सेकेंड थर्ड आते हैं अपने को फीचर है यह बहुत काम की चीज़े खासकर नाइट ड्राइव के है बस जो चल रहा है चलने दो सामनेवाले को दिख्कात हो रही है नहीं हो रही है वह अपने को लैनाँ देना नहीं बस अपने को रो MOR विजिबिटी होनी शीय कि अपने लैंस के मोड को आठिक में डालना और उसके बाद जो यह mode को on कर देना है जो भी गाड़ी सामने से आगी single lane में आपको वो गाड़ी के according वो high beam low beam automatic जो कर देगा आपको अपने से बार बार high beam automatic high beam low beam करने की जरुवत नहीं पड़ेगी automatic गाड़ी खुद बकुद यह कर देगा यह हमने देखा third feature बाकी अब आते हैं fourth feature की बहुत मज़दार feature यह आपको मैं पता रहा हूँ lane departure warning यह जो feature है बहुत ज्यादा का का feature है अगर आप single lane में चल रहे हैं या फिर single lane में तो नहीं हाई वे में चल रहे हैं तो यह आपका proper lane को maintain करेगा और आपको इधर उदर आपकी गाड़ी को इधर उदर नहीं होने देगा यह कैसे काम करता है मैं आपको बताने जारा हूँ जैसे कि यहाँ पर आपको पता है lane departure warning हमने पढ़ा था यहाँ पर आपको fully display कर देगा जैसे कि यह देखे यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि यहाँ से आपकी गाड़ी को प्रॉपर lane में रखेगा आपको गाड़ी lane अगर change करता तो आपको automatic यहाँ पर beeping का आवाज आजाएगा rear cross traffic alert यह कैसे काम करता है जैसे कि मैंने आपको डाला reverse gear ट्राफिक में और यह मैं गाड़ी reverse कर रहा हूँ मुझे पता नहीं कि पीछे गाड़ी आ रही है या नहीं आ रही है तो यहाँ से आपको ऐसे बता देगा यहाँ पर देखे डोर open alert जो है जैसे कि दीवर से गाड़ी आ रही हाई वे में में को तर नहीं या फिर single lane में majority जो होता है ऐसे अकसर case जो होते single lane में यह हो जाता है जैसे कि यह single lane सपोस करो यहाँ पर मैंने गाड़ी खड़ा कि यह साइड में पीचे से गाड़ी आ रही है मुझे पता नहीं है कि पीचे से गाड़ी आ रही है यह यह नहीं आ रहे है यह आपका क्या blind spot monitor system के लिए जो indication है आपको मिल रहा ना यह आपको बता देगा कि आपको पीछे से गाड़ी आ रही है या फिर नहीं आ रही है और आपके डोर को open होने से बचा देगा यहाँ पे आपको indication का alert मिल जाएगा और आपको पता चल जाएगा कि पीछे से जो है गाड़ी आ रह रहता ही है साथ इसाथ blind spot का भी काम करता है जैसे कि मैं चल रहा हूँ लेन में अपने में और मुझे जो है overtake करने सब्सक्राइब में को right side overtake करना मुझे पता नहीं चल पा रहा है मैंने ORVM भी adjust किया है इस side का भी इस side का भी IRM भी adjust किया हुआ है लेकिन मुझे समझ नहीं मुझे view नहीं मिल पा रहा है कि मुझे मेरे पीछे जो गाड़ी है या नहीं मैं indicator तो दे दिया हूँ लेकिन जैसे मैं मोडता हूँ कि पीछे से गाड़ी दिख जाती है उसके लिए यह आपको जो system काम करता है वह मैंने आपको बता है blind spot वाला इंडिकेशन आपको OR जो में ब्लाइंड सपोर्ट डिटेक्शन है लें चेंज अलट यह आपका बढ़िया से हो जाएगा तो यहां पर जो हमने जो बढ़िया तरीके से सातों पॉइंट समझ लिया है बात आती है में लास्ट और एट पॉइंट की यहां पर कौन सा फीचर है यह कैसे काम करता है काफी बढ़िया तरीके से काम करता है जैसे कि मैं चल रहाँ हाइवे पे और मैं अपनी नौमिनल स्पीड पर चल रहा हूं लेकिन जो पीसे जो गाड़ी आ रही है वह काफी ज़्यादा थे और मुझे कैसे पता चलेगा कि वह अपने को सेफ रखेगा या फिर ने रखेगा लेक आपको यह फीचर जो ऐसे अन करके देगा इंडीकेशन ओन करके उसको अपको इंडिकेट करेगा पिछे जो हाइड स्पीड में गाड़ी चल रही है तो उसको समस्झ आ जाएगा कि यह सारा सिस्टम आपको मिल रहा है में अब बात यह पार्क असिस्ट पार्क एसिस की बाध करें park assist zone में यहां से एपको one tone two ton जो ப french как can park assist डेली टाइमर बदलब अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं टाइमर जो भी आपको सेट करना है और फ्रणt park assist on करना है या फिर ल्व speed activation यह अपको activate करना तो यहां से आप कर सकते हैं पार्क एसिस्ट में है यह हमने देखा ब्लाइंट स्पोर्ट मॉनिटर इसको अन आफ करते हैं यह नहीं करते वो आपके उपर है बाकि मेजर जो है ड्राइव एसिस्ट में हमने देखा एट पॉइंट एट पॉइंट जो एडा सिस्टम के लिए काफी बेनिफिशल होता है औ हम है आपके बात करें अनुक्त की मैं कि अपनियन रखता हूं अगर आकर आपको हाइवे में जादा रनिग है आपका मोस्ट प्रॉवैबली जो हाइवे वे 26 अफी जादा रनिग होता तो आपके लिए आदर सिस्टम काफी बेनिफिशल है तो बाइउ है अपन आपन नहीं तो कि गाड़ी के exterior में, exterior में main जो एडार सिस्टम का जो रोल प्ले करता है, यह वाला camera और यह वाला जो radar है, और यह वालो जो camera है, यह आपका पूरा गाड़ी को maintain करता है, कि आपको lane की पैसिस proper मिल रही है, speed कैसे control करना है, यह आपका radar करता है, और इसमें side में जो sensor आपको ग visibility मिलता है, यह sensor through, front collision warning जो है, यहाँ से आपको पता चल पाता है, बात करें, rear collision warning की, यहाँ पे, कहाँ कहाँ पे, यहाँ पे आपको मिलता है, और गाड़ी के उस सेड़ आपको मिलता है, जिसके through आपको पता चलता है, यहाँ पे आपको rear collision warning इसके through मिल पाता है, तो ठीक है guys वीडियो पसंद आगा पसंद तो लाइक शर्ण सब्सक्राइब जोड़ से कर देना वीडियो थोड़ था भी इंफॉर्मेटिव लगा होगा तो बताना और क्या एक बार कमेंट में में ज़रूर से बताना पाकि में और बड़ी है तरीके से आपको बता पाऊं क्या आपको जानना है इडास सिस्टम के बारे में तो मिलते हैं एक और नए इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ तब तक लिए गुडबाई